Hello, welcome back to my YouTube channel. Today we have a topic that is magnetic element of earth. आज हम magnetic element of earth को हम पढ़ेंगे हम। तो देखिए, पिछला जो आपका टॉपिक जो था उसमें हमने पढ़ा था evidence of earth magnetisms and cause of earth magnetisms. वो हमारा पिछला टॉपिक था, वही टॉपिक आप, आपका जो चल रहा है। आज जो हम देखेंगे अर्थ में मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस कैसे होती हैं, उन पर हम डिस्कस करेंगे हम, और देखेंगे हम मैग्नेटिक पोल और ज्योग्राफिकल पोल क्या होते हैं, इस पर भी हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो हमारे पास मैग्नेटिक एलिमेंट ऑफ अर्थ जो हमारे पास होता है, that is angle of declinations, angle of dip, horizontal component of resultant magnetic field, तो इन पर भी हम डिस्कस करेंगे हम। तो लास्ट तक आप इस टॉपिक को देखें, आप आपको क्लियर हो जाएगा अर्थ Magnetism हमारे पास जो है, अर्थ Magnetism में हमारे पास मैग्नेटिक एलिमेंट ऑफ अर्थ क्या होते हैं, और ये भी क्लियर हो जाएगा कि इसमें हमारे पास मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस कैसी होती हैं। तो सबसे पहले earth, magnetic element of earth जो हमारे पास है, इनको हमने आज पढ़ना है। तो मैग्नेटिक एलिमेंट ऑफ अर्थ क्या होते हैं, जो मैंने आपको कहा एंगल ऑफ डिक्लिनेशंस होता है, एंगल ऑफ डिप होता है, horizontal component of magnetic field होता है। तो इनसे हम क्या करते हैं, इन एलिमेंट्स से हम क्या फाइंड आउट करते हैं, इन एलिमेंट्स से हम एक तो हम रिजल्टेंट magnetic field जो हमारे पास अर्थ की जो रिजल्टेंट magnetic field होती है, अर्थ की जो magnetic field होती है, उसकी डायरेक्शंस को भी हम स्पेसिफाई करते हैं और इसकी उसकी वैल्यू को भी हम फाइंड आउट करते हैं किसी भी जगह, जगह पर अगर हमने फाइंड आउट करना होगा। तो सबसे पहले हमारे पास अर्थ में, अगर हम अर्थ में देखेंगे हम, तो अर्थ में मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस कैसे होती हैं, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी पहले ही बना कर रखा है। ये हमारे पास अर्थ है और अर्थ में हमारे पास ये हमारे पास एक्सेस है, इसको कहा जाता है ज्योग्राफिकल एक्सेस। ज्योग्राफिकल एक्सेस वो एक्सेस होता है जिस एक्सेस पर हमारे पास एक अर्थ जो है वो रोटे-, रोटेट करती है। तो ज्योग्राफिकल एक्सेस पर हमारे पास अर्थ जो है वो रोटेट करती है अपनी एक्सेस पर, तो ये वो एक्सेस होती है। तो इस ज्योग्राफिकल एक्सेस में हमारे पास क्या होता है, एक नॉर्थ पोल होता है जिसको कहा जाता है ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल, और दूसरा हमारे पास क्या होता है साउथ पोल, जिसको कहा जाता है ज्योग्राफिकल साउथ पोल, जिसको हम एस जी से हम रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन जब हम देखते हैं अर्थ में मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस को देखते हैं हम, तो यहां पर बड़ा ही आपको अजीब नजर आएगा, अजीब तरीके से आपको नजर आएगा। अर्थ में हमारे पास मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस जो आपको नजर आएंगी वो हमारे पास, आ, ये, आ, हमारे पास, आ, आ, ये जो हमारे पास जो है ज्योग्राफिकल साउथ और ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल से नहीं मिलती हैं। देखिए यहां पर मैंने देखा है, यहां पर आप देख रहे हो, आप earth magnetic lines of forces ऐसे निकल रही हैं। नॉर्थ पोल से हमारे पास हम कहेंगे यह हमारे पास क्या होता है, यो ये हमारे पास होता है मैग्नेटिक साउथ पोल। यहां से हमारे पास क्या निकलती हैं, आ, Magnet लाइंस ऑफ फोर्सेस निकलती हैं, तो ऐसे ऐसे हमारे पास क्या है, ये जो हमारे पास होता है इसको कहा जाता है मैग्नेटिक, अ, नॉर्थ पोल। तो यहाँ से निकलती हैं, अ, मैग्नेटिक साउथ पोल से निकलती हैं और मैग्नेटिक नॉर्थ पोल में हमारे पास क्या होती हैं, ये मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस जो हैं वो डिप करती हैं, समझे आप। तो इनको कैसे देखा गया कि हमारे पास ये मैग्नेटिक, अ, हमारे पास मैग्नेटिक साउथ पोल से निकलती हैं और मैग्नेटिक नॉर्थ पोल में चली जाती हैं, ये कैसे ऑब्जर्व किया गया? ऐसे देखा गया, एक magnet नीडल को लिया गया और magnet नीडल को अर्थ की सरफेस के ऊपर से मूव कराया गया, अर्थ की सरफेस के ऊपर रखा गया। तो जो हमारे पास magnet नीडल जो हमारे पास होती है, जो हमारे पास मैग्नेटिक नीडल जो हमारे पास जो है पाथ फॉलो करती है, वही हमारे पास पाथ जो फॉलो करता है हमारे पास ये magnet लाइंस ऑफ फोर्सेस भी पाथ फॉलो करती हैं। जैसे यहाँ पर अगर देखा जाएगा तो यहाँ पर magnet नीडल जो होगी वो ऐसे होगी, उसका हमारे पास हम कहेंगे साउथ पोल यहाँ, यहाँ पर होगा और नॉर्थ, नॉर्थ पोल यहाँ पर होगा। तो यहाँ पर हमारे पास ये magnet लाइंस ऑफ फोर्स ऐसे है, तो यहाँ पर हमारे पास नॉर्थ पोल ऐसे होगा और साउथ पोल ये ऐसे होगा हमारे पास। तो magnet नीडल को यहाँ पर ऐसे रखा गया तो नॉर्थ यहाँ के लिए और साउथ यहाँ के लिए, यहाँ पर रखा गया तो यहाँ पर हमारे पास नॉर्थ ऐसे और साउथ यहाँ ऐसे। तो फिर यहाँ पर देखा गया magnet नीडल ऐसे हमारे पास नीचे के लिए है, और यहाँ पर देखा गया कि हमारे पास जो हमारे पास ये वाला पोल जो है, और देखा गया यहाँ पर नॉर्थ नीचे के लिए और साउथ ऊपर के लिए। तो ये जो हमारे पास बिल्कुल, अ, इस, इन मैग्ने-, इस मैग्नेटिक नीडल की वजह से, अ, इसकी वजह से देखा गया कि मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का पाथ कैसा है। तो, अ, ये जो हमारे पास magnet नीडल जो है ये शो करती है मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस के पाथ को। तो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का पाथ जो है वो यहाँ पर देखा गया, यहाँ पर magnet नीडल जो है वो कैसे है, वो वर्टिकली हमारे पास डाउनवर्ड में है और इसका साउथ पोल जो है वो डिप करेगा अंदर की तरफ और नॉर्थ पोल हमारे पास जो है वो बाहर की तरफ होगा। तो हर जगह पर यहाँ पर देखा गया तो यहाँ पर magnet नीडल जो होगी वो ऐसे होगी, नॉर्थ पोल यहाँ के लिए और साउथ पोल यहाँ के लिए। तो क्योंकि हमारे पास आपको पता है magnet नीडल, क्योंकि आगे जो हमारे पास पोल जो है, हाँ देख रहे हैं हम, ये जो हमारे पास नॉर्थ जो है हमारे पास साउथ की तरफ भागता है, तभी जाकर ये अलाइन हो जाता है हमारे पास जो है, आ, आ, हमारे पास magnet नीडल जो है वो साउथ टू नॉर्थ की तरफ अलाइन हो जाती है। और जो पाथ हमारे पास ये magnet नीडल फॉलो करेगी वही पाथ हमारे पास मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का भी होगा। लेकिन यहाँ पर बड़ा ही, आ, आपने बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर कि अगर magnet नीडल को देखा गया हमारे पास यहाँ पर अर्थ की सरफेस के ऊपर, यहाँ पर देखोगे आप, यहाँ पर हमारे पास कोई नॉर्थ पोल नहीं था, समझे आप। अगर ये north pole magnet north pole दिया गया है या मैग्नेटिक साउथ पोल दिया गया है, ये किस बेस पर दिया गया है ये मैग्नेटिक नॉर्थ पोल और मैग्नेटिक साउथ पोल, तो ये देखिए ये किस बेस पर दिया गया है। और आपको ये भी पता है जो हमारे पास मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस जो निकलती हैं हमारे पास, यहाँ पर हमारे पास जो है अगर हम कहेंगे हालांकि magnetic lines of forces north से निकलती हैं, तो यहां पर तो नॉर्थ पोल हमारे पास, यहां पर इसकी अर्थ की सरफेस पर तो नॉर्थ पोल है ही नहीं कहीं, यहां पर साउथ पोल है, तो साउथ से तो निकलती ही नहीं है हमारे पास magnetic lines of forces. तो यहां पर क्यों कहा गया ये जो हमारे पास जो है, अ, अर्थ के इस पोल को क्यों कहा गया साउथ पोल, और यहां पर ये क्यों कहा गया ये जो हमारे पास जो है ये नॉर्थ पोल है। तो ये इस बेस पर दिया गया कि एक इमेजिनरी, जिसको कहा जाता है फिक्टिशियस magnet, समझे आप, ये कहा जाता है कि एक फिक्टिशियस magnet, एक इमेजिनरी magnet लिया गया है और जिसके हमारे पास क्या है, ऊपर हमारे पास साउथ पोल है और नीचे नॉर्थ पोल है, और इसी की ये magnet lines of forces जो हैं जो अर्थ के बाहर से घूम रही हैं, आपको पता है हमारे पास जो है जो magnet lines of forces north से निकलती हैं और साउथ में चली जाती हैं। तो ये जो magnet lines of forces जो बाहर से हैं, ये एक imaginary magnet lines of forces के हमारे पास वो magnet lines of forces हैं, जो इमेजिनरी magnet है उसी की ये magnet lines of forces के बाहर से हैं, समझे आप। तो इन्हीं के बेसिस पर, समझे आप, इसी मैग्नेट्स के बेस पर लिया गया कि ये हमारे पास नॉर्थ, अ, मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है और ये हमारे पास क्या है, ये मैग्नेटिक साउथ पोल है। वो क्यों लिया गया, ये देखिए, ये साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है। तो जब magnet नीडल को हम इसकी सरफेस, अर्थ की सरफेस पर रखते हैं, तो यहां पर magnet नीडल जो है वो डिप कैसे करेगा, magnet नीडल का नॉर्थ पोल जो है यहां पर डिप करेगा नीचे की तरफ और साउथ रहेगा ऊपर के लिए, जो यहां पर मैंने दिखाया है। तो magnet नीडल जो हमारे पास जो है वो डिप करेगी नीचे की तरफ, यहां पर इस पोल पर नीचे की तरफ। तो magnet नीडल का जो नॉर्थ पोल जब डिप कर रहा है उसका नीचे की तरफ, तो इसी बेसिस पर इस पोल को माना गया है ये हमारे पास मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है। हालांकि यहां पर जो है आपका magnet जो है, जो आपका इमेजिनरी magnet है, ख्याली magnet हम जिसको कहेंगे हम, वो इसके अंदर है, उसका साउथ पोल है ऊपर, लेकिन इस पोल को माना नहीं गया है कि ये हमारे पास जो है अर्थ का मैग्नेटिक साउथ पोल है। जो माना गया है वो हमारे पास, आ, हमारे पास magnet नॉर्थ पोल लिया गया है, इस यहाँ पर वो इस बेस पर लिया गया है क्योंकि magnet नीडल जो है यहाँ पर डिप कर रही है, magnet नीडल का नॉर्थ पोल यहाँ पर डिप कर रहा है। वही यहाँ पर भी बात है। और यहाँ पर देख रहे हो, देख रहे हो आप, यहाँ पर magnet नीडल का जो हमारे पास जो है वो साउथ पोल डिप कर रहा है, हालांकि ये नॉर्थ पोल है जो इमेजिनरी magnet है हमारे पास, जो अर्थ के अंदर हम बोलते हैं ये एक इमेजिनरी magnet है, तो उसका साउथ पोल यहाँ, उसका नॉर्थ पोल यहां पर है। तो मैग्नेटिक भी हमारे पास मैग्नेटिक जो हमारे पास मैग्नेटिक साउथ पोल है यहाँ पर, तो अगर आपको यहाँ, हालांकि यहाँ पर नॉर्थ पोल है, हमने यहाँ पर नाम दिया गया है, दिया है ये मैग्नेटिक साउथ पोल है, वो इस स्पेस पर दिया, दिया है हमने क्योंकि magnet नीडल का जो हमारे पास जो है वो साउथ पोल, magnet नीडल का साउथ पोल जो है यहाँ पर डिप कर रहा है, वर्टिकली अंदर की तरफ आ रहा है, परपेंडिकुलर में अंदर की तरफ आ रहा है। क्यों, क्यों आ रहा है? क्योंकि साउथ नॉर्थ के साथ अट्रैक्ट करता है, तभी जाकर यहां पर जो है हमारे पास साउथ पोल जो है वो डिप कर रहा है यहाँ के, यहाँ के लिए अंदर की तरफ। तो इसी साउथ पोल के बेस पर कहा गया कि ये जो अर्थ का पोल जो होगा ये मैग्नेटिक साउथ पोल होगा और ये हमारे पास क्या होगा, ये मैग्नेटिक नॉर्थ पोल होगा। ये अंदर से हमारे पास जो ये magnet है ये इमेजिनरी है, ख्याली है, समझे आप। ये नहीं हम कहेंगे कि हमारे पास जो है ये हम ये एक, एक हम कहेंगे इसके बेसिस पर हमारे पास ये magnet लाइंस ऑफ फोर्सेस जो हैं इसके बाहर से हैं, अदरवाइज ये हमारा कोई अंदर से magnet नहीं है। तो हम जो हम जो लेते हैं, जो यहाँ पर मैग्नेटिक नॉर्थ पोल लिया है और ये मैग्नेटिक साउथ पोल लिया है, तो ये इसी बेस पर लिया है क्योंकि हमारे पास यहाँ का, यहाँ पर मैग्नेट का नॉर्थ पोल नीचे की तरफ आ रहा है, यहाँ पर मैग्नेट का साउथ पोल नीचे की तरफ आ रहा है। तो इसी बेस पर यहाँ पर जब नॉर्थ पोल आ रहा है तो ये आ गया magnet नॉर्थ पोल, यहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है, साउथ पोल आ रहा है, डिप कर रहा है, तो ये आ गया आपका मैग्नेटिक साउथ पोल। तो ये जो हमारे पास ये साउथ और नॉर्थ ये कंसिडर नहीं किया जाता है मैग्नेटिक नॉर्थ पोल और मैग्नेटिक साउथ पोल को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो ये हो गए, इन्हीं को कहा जाता है, ये मैग्नेटिक नॉर्थ पोल, ये आ गया आपके पास मैग्नेटिक साउथ पोल, तो इन्हीं को कहा जाता है मैग्नेटिक पोल्स, समझे आप। ये आ गए मैग्नेटिक पोल्स। तो देखिए ये मैग्नेटिक पोल जो हमारे पास हैं ये थोड़ा सा इंक्लाइंड है, समझे आप, जो हमारे पास ज्योग्राफिकल पोल्स है, तो कितना इंक्लाइंड है, ये हमारे पास इंक्लाइंड है 11.3, अ, डिग्री पर हमारे पास जो है ये इंक्लाइंड है। तो ये हमारे पास जो है ये काफ़ी टाइम के बाद चेंज भी होता जाता है। तो ये हमारे पास जो है थोड़ा सा, अब देखो ये magnet लाइंस ऑफ फोर्स हालांकि यहाँ पर डिप करनी चाहिए थी, ये थोड़ा सा, अ, ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ से थोड़ा सा हट के डिप कर रही हैं, थोड़ा सा इंक्लाइंड एंगल पर डिप कर रही हैं। तो कितने एंगल पर डिप कर रही हैं, ये 11.3 डिग्री पर जो है वो डिप कर रही हैं। तो यहां पर मैंने आपको कहा कि ये जो हमारे पास क्या होता है, ये अर्थ की मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस हैं। अब हमारे पास जो है यहां पर अगर आपको बोला जाएगा, यहीं से हमारे पास जो है, आ, जिनको मैग्नेटिक एलिमेंट्स ऑफ अर्थ कहा जाता है, तो पहला आपके पास आता है एंगल ऑफ डिक्लिनेशंस। तो एंगल ऑफ डिक्लिनेशंस क्या होता है, तो देखिए एंगल ऑफ डिक्लिनेशन जो होता है, अभी देखो ये जो मैंने यहां पर magnet लाइंस ऑफ फोर्सेस यहां पर रिप्रेजेंट की, मैंने, मैंने दिखाई भी है magnet लाइंस ऑफ फोर्सेस। अब अगर शॉर्ट में दिखाऊंगा मैं तो ये हमारे पास आ गई अर्थ, तो ये आ गया हमारे पास क्या आ गया, ये आ गया हमारे पास मैग्नेटिक, ये आ गया हमारे पास magnet geographical south pole, geographical north pole, ये आ गया आपके ज्योग्राफी, ये आ गया आपके पास ज्योग्राफिकल साउथ पोल, और ये हमारे पास आ गया आपके पास क्या आ गया, ये आ गया मैग्नेटिक नॉर्थ पोल, और ये आ गया आपके पास मैग्नेटिक, मैग्नेटिक साउथ पोल। तो यहां पर देखो, देखोगे आप जो हमारे पास मैग्नेटिक साउथ पोल हमारे पास, इसको कहा जाएगा ज्योग्राफिकल एक्सेस और इसको कहा जाएगा मैग्नेटिक एक्सेस। तो ये हमारे पास क्या है, एक तो हमारे पास आ गया ज्योग्राफिकल एक्सेस, ये आपके पास क्या है, इसको कहा जाएगा ज्योग्राफिकल एक्सेस, जिस पर, जिस एक्सेस पर हमारे पास अर्थ रोटेट करती है, और ये आ गया आपके पास magnet एक्सेस, ये हमारे पास magnet एक्सेस है, और ये आपके पास ज्योग्राफिकल एक्सेस है, एक्सेस है। तो, अ, एंगल ऑफ डिक्लिनेशन जो होता है ये क्या होता है, it is the angle between magnetic axis and geographical axis. ये एंगल होता है किसके बीच में, मैग्नेटिक एक्सेस ये है और ज्योग्राफिकल एक्सेस ये है, तो इसी को कहा जाता है, जिसको हम थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको कहा जाता है एंगल ऑफ डिक्लिनेशंस। तो वही लिखा है यहां पर, it is the angle between magnetic axis and geographical axis. Magnetic axis और ज्योग्राफिकल एक्सेस के बीच में जो एंगल होता है उसको क्या कहा जाता है, that is known as angle of declinations. इसको एंगल ऑफ डिक्लिनेशंस कहा जाता है। तो देखिए यहां पर एंगल ऑफ डिक्लिनेशंस कितना है, that is 11.3 degree. इसके बाद आता है दूसरा आपके पास angle of dip. Angle of dip क्या होता है, इंपॉर्टेंट हमारे पास ये भी है, हमारे पास पॉइंट है इंपॉर्टेंट, हम कहेंगे मैग्नेटिक एलिमेंट है ये भी हमारे पास। तो एंगल ऑफ डिप को अगर हम समझेंगे हम, तो एंगल ऑफ डिप को समझने के लिए आपको सबसे पहले मैं, आ, हम कहेंगे, सबसे पहले हम क्या कहेंगे, आपको समझाएंगे मैग्नेटिक कंपास कैसा होता है। तो देखिए ये तो आपने नोट किया होगा, यहां पर थोड़ा सा मैग्नेटिक कंपास बनाऊं, बनाऊंगा मैं, तो इसको हम देखेंगे हम यहां पर या यहीं पर मैं, क्योंकि ये मैंने समझाया आपको, तो मैग्नेटिक कंपास थोड़ा सा यहां पर बनाऊंगा मैं। तो देखिए मैग्नेटिक कंपास हमारे पास कैसी होती है, एक हमारे पास एक कंपास होता है और इस कंपास में हमारे पास क्या होता है, एक हमारे पास सेंट्रल लाइन होती है। तो ये क्या हमारे पास, ये एक सेंट्रल लाइन है। तो सेंट्रल लाइन पर हमारे पास जो हमारे पास इसमें एक मैग्नेटिक नीडल होती है, जो हमारे पास हम किसी भी एंगल पर रखेंगे हम, ये हमारे पास मैग्नेटिक नीडल है, ये वर्टिकली हमारे पास क्या करती है, ये रोटेट कर सकती है। जैसे ये कंपास है, जैसे हमारे पास ये एक सेंट्रल लाइन है और ये सेंट्रल लाइन हमेशा और हमेशा अर्थ की सरफेस के हॉरिजॉन्टल में रहती है। तो ये मैग्नेटिक कंपास में हमारे पास इसमें ये मैग्नेट नीडल होती है, ये मैग्नेट नीडल जो हमारे पास वर्टिकली जो है वो डिप करती है, जैसे यहाँ पर ऐसे है, ये ऐसे भी हो सकती है, ऐसे भी हो सकती है, तो ये डिप करती है। तो देखिए इसको क्या कहा जाता है, ये हमारे पास क्या होती है, इसको कहा जाता है central line, central line, central line. ये हमारे पास क्या है, एक सेंट्रल लाइन है। तो देखिए इस मैग्नेटिक कंपास को जब अर्थ की सरफेस के ऊपर रखा जाता है तो ये मैग्नेटिक नीडल होती है, ये जो हमारे पास नॉर्थ पोल ले रहा हूं मैं, ये नॉर्थ पोल होता है, ये साउथ पोल, ये इसके दो पोल्स होते हैं, मैग्नेटिक मैग्नेटिक, ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल जो हमारे पास मैग्नेटिक नीडल में होते हैं। तो ये हमारे पास मैग्नेटिक नीडल जो है ये हमारे पास रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शंस को रिप्रेजेंट करके देता है। अगर हमने किसी भी अर्थ की सरफेस पर कहीं पर भी अगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शंस को बोलना होगा वो कहां पर है, तो ये मैग्नेट नीडल हमारे पास मैग्नेटिक नीडल जो है वो, आ, जितना एंगल बनाएगी सेंट्रल एक्सिस के साथ, तो वही हमारे पास क्या होगा, वो एंगल जो होगा वो रिप्रेजेंट करेगा हमें मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शंस को कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन किस एंगल में है।
तो इसी बेस पर अगर देखो यहाँ पर रखा जाएगा जब कंपास को, जैसे ये हमारे पास क्या होता है, इसको बोलते हैं इक्विलेटरल पर, ये हमारे पास अर्थ की सरफेस है, यहाँ पर आप अगर हम मैग्नेटिक कंपास को रखेंगे, जैसे ये एक हमारे पास अर्थ की सरफेस है, यहाँ पर हम सरफेस है, तो कंपास, ये हमारे पास कंपास है, तो कंपास, ये जो हमारे पास कंपास है, तो जिस एंगल पर डिप करेगी, ऐसे अगर डिप करेगी तो जितना ये एंगल बनाएगी, ये हॉरिजॉन्टल है, ये हमारे पास क्या है, हॉरिजॉन्टल है हमारे पास अर्थ की सरफेस के साथ बिल्कुल हमारे पास ये, इसको सेंट्रल एक्सिस कहा जाएगा, तो ये हमारे पास अर्थ की, अ, सरफेस के साथ में होगा, तो ये अर्थ की सरफेस, अ, कहेंगे हम, या कहेंगे हम सेंट्रल एक्सिस कहेंगे हम। तो अगर यहाँ पर हमारे पास ये निडल है, हमारे पास, हमारे पास हम कहेंगे, पहले हम कहेंगे, अ, सेंट्रल लाइन और magnet नीडल एक ही, अ, प्लेन पर, एक ही लाइन पर हैं, एक ही डायरेक्शन में है। तो अगर हम, अगर ये ऐसे डिप करेगी, ऐसे डिप करेगी, जैसे पहले ये यहाँ पर थी, ऐसे हमारे पास ये, अ, सेंट्रल लाइन है, तो अगर हमारे पास ये नीडल जो है ये ऐसे थी, ऐसे थी ये, और ये डिप कर रही है ऐसे, तो जितना ये एंगल बनाएगी यहाँ पर, समझे आप, ये सेंट्रल लाइन है और ये हम कहेंगे अर्थ की सरफेस के साथ होती है, तो जितना ये, आ, ये जो हमारे पास, आ, आ, magnet नीडल जो है, जितना हमारे पास इस सेंट्रल लाइन के साथ एंगल बनाएगी, तो उसी को कहा जाता है एंगल ऑफ डिप कहा जाता है। और ये एंगल ऑफ डिप, आ, हमारे पास जो है ये रिजल्टेंट magnetic field की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करके देता है। तो ये जो हमारे पास रिजल्टेंट magnetic field की डायरेक्शन कहाँ की तरफ होगी, और वो हमें ये एंगल जो है ये मेजर करके देगा। जैसे आप देखोगे आप यहाँ पर, जैसे magnet नीडल को यहाँ पर रखूंगा मैं, ये अर्थ की सरफेस है, ये अर्थ की सरफेस है, तो magnet नीडल को जब ऐसे रखूंगा यहां पर, तो ये ऐसे यहां पर नहीं रहेगी, ये सीधे नीचे, नीचे के लिए आएगी, वर्टिकल में आ जाएगी, और उसका नॉर्थ पोल नीचे के लिए आ जाएगा और साउथ पोल ऊपर के लिए आ जाएगा। इसका मतलब ये सेंट्रल लाइन है, ये हमारे पास हम कहेंगे मैग्नेटिक कंपास की सेंट्रल लाइन है जो अर्थ की सरफेस पर होगी, समझे आप। लेकिन magnet नीडल जहां पर ऐसे हो रही है, तो देख रहे हो आप यहां पर, यहां पर एंगल ऑफ डिप कितना बनेगा, ये सेंट्रल लाइन, ये सेंट्रल लाइन, ये आ गई सेंट्रल लाइन, और ये हमारे पास आ गई magnet नीडल, तो यहाँ पर magnet नीडल जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट आ जाएगी नीचे के लिए। तो यहाँ पर एंगल जो बनेगा, चाहे ये वाला पोल ले लो, नॉर्थ पोल ले लो, चाहे ये साउथ पोल ले लो आप, तो यहाँ पर जो magnet नीडल जो है इस सेंट्रल लाइन के साथ कितना एंगल बनाएगी, जो सेंट्रल लाइन अर्थ की सरफेस पर होगी ये कितना एंगल बनाएगी, ये 9 डिग्री बनाएगी। तो यहां पर आपका एंगल, आप इसी को एंगल ऑफ डिप कहा जाएगा। यहां पर चाहे मैग्नेटिक पोल हो, चाहे magnet नॉर्थ पोल हो, चाहे magnet साउथ पोल हो, यहां पर हमारे पास एंगल ऑफ डिप कितना होगा, वो 9 डिग्री होगा। तो यहां पर इसीलिए अगर हम डिफाइन करते हैं एंगल ऑफ डिप को, तो ये क्या होता है, it is the angle between resultant.
magnetic field जिसको हम आर से यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं, and central line of magnetic compass. तो ये देखिए मैग्नेटिक कंपास है, ये मैग्नेटिक कंपास सरफेस के पैरेलल में होती है। तो ये जो हमारे पास, ये जो हमारे पास मैंने आपको कहा, ये magnet नीडल जो हमारे पास है, ये नॉर्थ और साउथ हम कहेंगे, ये magnet नीडल जो हमारे पास ये रिजल्टेंट magnetic field की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर रिजल्टेंट magnetic field की डायरेक्शन जो होगी वो डाउनवर्ड में होगी, ऐसे होगी, बिल्कुल परपेंडिकुलर में होगी। तो ये हमारे पास जो इसको रिजल्टेंट magnetic field कहा जाएगा, और ये हमारे पास क्या है, सेंट्रल लाइन है। तो रिजल्टेंट magnetic field जो सेंट्रल लाइन के साथ मैग्नेटिक, मैग्नेटिक कंपास के सेंट्रल लाइन के साथ जो एंगल बनाता है उसको क्या कहा जाता है, एंगल ऑफ डिप कहा जाता है, जिसको हम, जिसको हम थीटा से, डेल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो वही यहां पर लिखा गया है, it is the angle between resultant, magnetic, magnetic field जिसको आर से रिप्रेजेंट किया, का, कहा, किया गया है, and central line of magnetic line of central line of, of magnetic compass. तो ये हमारे पास सेंट्रल लाइन होती है मैग्नेटिक कंपास की जो अर्थ की सरफेस के साथ होता है। तो ये, अ, हमारे पास सेंट्रल लाइन के साथ ये मैग्नेटिक नीडल जो यहाँ पर मैंने रिप्रेजेंट किया है, मैग्नेटिक नीडल जो जितना एंगल बनाती है उसी को कहा जाता है that is angle of dip. तो देखिए यहाँ पर लिखा है मैंने angle of dip at pole, ये पोल्स हैं, चाहे नॉर्थ पोल हो चाहे साउथ पोल हो। देखिए यहाँ पर ये सरफेस आ गई, इसको हम बोलेंगे सेंट्रल लाइन इसी पर होगी, और यहाँ पर आपका देखो पोल जो हमारे पास magnet नीडल जो रहेगी वो क्या रहेगी, यहाँ पर वो सरफेस के परपेंडिकुलर में रहेगी। इसका मतलब एंगल ऑफ डिप यहाँ पर कितना होगा, 9 डिग्री होगा। यहाँ पर भी देखो आप, ये सरफेस है और magnet नीडल जो है वो बिल्कुल इसके परपेंडिकुलर में आ, पर, पर, परपेंडिकुलर में रहेगी। तो यहाँ पर भी एंगल ऑफ डिप जो रहेगा आपका वो कितना रहेगा, वो 9 डिग्री होगा। अब इक्वेटर की बात करेंगे हम, यहाँ पर, यहाँ पर हम बात करेंगे तो मैग्नेटिक कंपास को आप उठाकर यहाँ पर रखो आप, जो सेंट्रल लाइन होगी वो इस सरफेस पर होगी, बिल्कुल सरफेस पर ऐसे होगी। और देखोगे आप ये नीडल जो हमारे पास है, ये जो नीडल जो होगी हमारे पास मैग्नेटिक कंपास की नीडल जो होगी वो इस सेंट्रल लाइन के पैरेलल में आ जाएगी, बिल्कुल पैरेलल में होगी, जैसे यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है मैंने, ये नॉर्थ और ये साउथ। तो देखिए magnetic compass, central line of magnetic compass या अर्थ की सरफेस भी हम कहेंगे हम, और दूसरा देखोगे आप यहाँ पर magnet नीडल जो हमारे पास ये पैरेलल में है, जब दोनों पैरेलल में होंगे तो एंगल क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ पर देखो हमारे पास क्या होगा, angle of dip at equator will be zero. तो एंगल ऑफ डिप जो होगा हमारे पास इक्वेटर पर कितना होगा, वो जीरो होगा। तो यहां पर भी एंगल ऑफ डिप जीरो होगा, यहां पर भी एंगल ऑफ डिप जीरो होगा। तो मैग्नेटिक पोल्स मैग्नेटिक नॉर्थ पोल और मैग्नेटिक साउथ पोल पर हमारे पास एंगल ऑफ डिप कितना होगा, वो हमारे पास कितना होगा, वो जीरो होगा हमारे पास, ये 90 डिग्री होगा। कहाँ पर? मैग्नेटिक नॉर्थ पोल और मैग्नेटिक साउथ पोल पर। इक्वेटर्स पर यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर देखोगे आप तो यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, एंगल ऑफ डिप जो होगा हमारा वो क्या होगा, वो जीरो होगा। क्यों? क्योंकि central line of magnetic compass और मैग्नेट नीडल जो है वो एक ही डायरेक्शन में आ जाएंगे। तो यहाँ पर फिर से आपको कहूंगा मैं, जो सेंट्रल लाइन जो होती है मैग्नेटिक कंपास की, कंपास है हमारे पास है, तो सेंट्रल लाइन जो हमारे पास मैग्नेटिक कंपास की जो होगी वो अर्थ के सरफेस पर ही होती है, समझे आप। तो ये हुआ आपके पास जो है, मैंने आपको बोला एंगल ऑफ डिप क्या होता है। इसके बाद हमारे पास आता है दूसरा, हमारे पास तीसरी टर्म जो हमारे पास आती है उसको कहा जाता है that is horizontal component, horizontal component of, horizontal component of, component of resultant magnetic field, resultant magnetic field, horizontal component of resultant magnetic field. तो horizontal component, resultant magnetic field क्या होता है? जो नेट magnetic field हमारे पास होती है किसी भी एक पॉइंट पर हमारे पास नेट magnetic field, उसी को कहा जाता है that is known as resultant magnetic field. तो रिजल्टेंट magnetic field की अगर हम बात करेंगे, हम जैसे यहां पर कहूंगा मैं ये वाला अगर पॉइंट ले लूंगा मैं, जैसे यहां पर दिखाऊंगा मैं ये वाला पॉइंट, तो यहां पर अगर आपको बोला जाएगा, जैसे मैं एक्स पॉइंट ले रहा हूं मैं ये, तो यहां पर रिजल्टेंट magnetic field की डायरेक्शन कहां की तरफ होगी, यहां पर इस पॉइंट पर आप Magnet नीडल को रखो, आप Magnet नीडल कौन सी डायरेक्शन पकड़ रहा है, Magnet नीडल जो हमारे पास जो है ऐसे पकड़ रहा है, ये वाली डायरेक्शन पकड़, क्योंकि इस पर टेंजेंट ड्रा करना है आपने, तो ये वाली डायरेक्शन पकड़ रहा है हमारे पास Magnet नीडल यहाँ पर। तो ये वाली जब डायरेक्शन पकड़ेगा तो यहाँ पर देखोगे आप ये नॉर्थ, ये साउथ हमारे पास है, तो ये वाली डायरेक्शन ले रहा है, तो इसका मतलब रिजल्टेंट magnetic field डायरेक्शन यहाँ पर ऐसी होगी, यहाँ पर सीधे नीचे होगी, तो इस पॉइंट पर हमारे पास ऐसे होगी। तो देखिए ये हमारे पास हम कहेंगे कि ये हमारे पास रिजल्टेंट magnetic field की डायरेक्शन है, समझे आप। जो यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है मैंने, एक्स पॉइंट पर रिप्रेजेंट किया है मैंने, जिसको हम आर से रिप्रेजेंट करेंगे हम, तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या होगा, ये एक कंपोनेंट बनेगा हॉरिजॉन्टल, समझे आप। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है जो अर्थ की सरफेस, ये अर्थ की सरफेस है, तो अर्थ की सरफेस पर हमारे पास जो कंपोनेंट है बिल्कुल इसके पैरेलल में ऐसे जाएगा, तो यहाँ पर भी होगा ऐसे, तो यहाँ पर हमारे पास ये आ गया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, उसको हम आर कॉस डेल से रिप्रेजेंट करेंगे हम, समझे आप। और दूसरा हमारे पास आ गया इसका वर्टिकल कंपोनेंट, उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे आर साइन डेल से, जिसको हम एंगल ऑफ डिप कहते हैं। तो देखिए यहां पर देख रहे हो आप, ये आ गया इसका हमारे पास जो है Horizontal component that is R cos del, जिसको हम एच से रिप्रेजेंट करेंगे हम हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को, और ये आपके पास आ गया वर्टिकल कंपोनेंट, इसको हम वी से रिप्रेजेंट करेंगे, V is equal to R sine del. तो इसका मतलब horizontal component of resultant magnetic field जो होता है हमारे पास, तो ये क्या होता है, यहां पर देखोगे आप horizontal component of resultant magnetic field जो होगा वो आर कॉस थीटा होगा, जिसको हम एच से रिप्रेजेंट करेंगे हम। तो एच जो होगा हमारे पास, ये हमारे पास हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा किसका, that is resultant magnetic field का। तो यहां पर रिजल्टेंट magnetic field जो होगी वो आर होगी आपके पास। तो ये इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आ गया, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट से रिप्रेजेंट करेंगे हम। वर्टिकल कंपोनेंट इसका कौन सा आ गया, that is R sine del से हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे हम। तो ये जो हमारे पास दो इक्वेशंस आपके पास आ रही हैं, ये रिजल्टेंट magnetic field का दो कंपोनेंट्स, एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल, समझे आप। तो यहां पर देखोगे आप, <clears throat> इस केस में देखोगे आप, इन दो इक्वेशंस को हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग भी करेंगे और एडिंग भी करेंगे हम। तो इन दो इक्वेशंस को आप स्क्वायरिंग भी करो आप, एडिंग भी करो आप, तो क्या आपके पास आ जाएगा। देखिए हमारे पास इन दो इक्वेशंस को जब हम स्क्वायरिंग भी करेंगे एडिंग भी करेंगे हम, तो लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट साइड में भी, तो आपके पास आ, क्या आ जाएगा, H square squaring and adding, both side आपने स्क्वायरिंग और एडिंग करना है। तो ये इन दो इक्वेशंस को जब आप स्क्वायरिंग भी करोगे ऐड भी करोगे आप, तो आपके पास क्या आ जाएगा, H square plus V square, इस साइड भी आपने ऐड भी करना है, स्क्वायर ऐड भी करना है और, और स्क्वायरिंग भी करनी है। तो दिस का square that is R square cos square del plus this R square sine square del, समझे आप। This plus this, this plus this, left hand side में लेफ्ट हैंड साइड को ऐड करना है, राइट साइड में राइट साइड, राइट साइड को ऐड करना है, लेकिन स्क्वायरिंग भी करनी है। H square plus V square that is equal to R square cos square theta plus R square sine square theta. तो H square plus V square is equal to, यहाँ पर आर स्क्वायर आर स्क्वायर को कॉमन निकालेंगे हम, तो आपके पास आएगा cos square del plus sine square del, ये आपके पास आ रहा है। तो cos square del plus sine square del जो होता है वो किस, किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है। तो वो हमारे पास किसके होता है, वन के इक्वल होता है। तो H square plus V square is equal to R square यहीं पर है इंटू वन। तो यहाँ पर H square plus V square is equal to आपके पास क्या आ रहा है, आर स्क्वायर के इक्वल आ रहा है। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, आर इसको सीधा करके लिखेंगे हम, तो R square is equal to H square plus V square. तो R will be equal to under root of, ये स्क्वायर जब उधर चले जाएगा स्क्वायर रूट में चेंज जाएगा, that is H square plus V square. तो इसका मतलब यहां से हम अगर मुझे पता होगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या है, वर्टिकल कंपोनेंट क्या है, तो मैं रिजल्टेंट magnetic field भी निकाल सकता हूं। मैं यहां पर हमारे पास एक्स पॉइंट पर हमारे पास नेट magnetic field कितनी होगी, समझे आप, नेट magnetic field कितनी होगी यहाँ पर इस पॉइंट पर नेट, नेट magnetic field कितनी होगी, और नेट magnetic field को हमने आर से रिप्रेजेंट किया है। तो इसका मतलब इस हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वर्टिकल कंपोनेंट्स को यूज करके मैं क्या कर सकता हूं, मैं नेट magnetic field भी निकाल सकता हूं, मैं रिजल्टेंट magnetic field भी मैं निकाल सकता हूं मैं। तो एक तो ये हमारे पास इक्वेशन आ गई। अब हमारे पास इन्हीं दो इक्वेशंस को, जो मैंने दो इक्वेशन अभी ली मैंने, जो अभी मैंने, अ, थोड़ा सा पीछे जाएंगे, जो मैंने कहा था H is equal to R cos theta, V is equal to R sine theta, theta नहीं डेल हमारे पास है। अभी इन दो इक्वेशंस को आप क्या करोगे, अगर आप इन्हीं दो इक्वेशंस को अगर आप डिवाइड भी करोगे आप, तो आपके पास डेल की, आपके पास एंगल ऑफ डिप भी निकलेगा कि एंगल ऑफ डिप कितना होगा। तो एंगल ऑफ डिप भी आप निकाल सकते हो आप। तो देखिए एंगल ऑफ डिप निकालना चाहोगे आप तो यहां पर हमारे पास क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करने, करना पड़ेगा, dividing equation first and equation second. तो वही इक्वेशन जो आपके पास थी, जो आपके पास थी, आ, v जो आपके पास था that is R sine del था आपके पास, साइन डेल, ये डेल होता है एंगल ऑफ डिप, और एच जो आपके पास था वो कितना था आपके पास, that is R cos del. तो इन्हीं दो इक्वेशंस को हम क्या करेंगे, डिवाइड भी करेंगे हम। तो जब आप इन दो इक्वेशंस को डिवाइड भी करोगे आप, तो आपके पास क्या आएगा, v divided by h, इस साइड भी डिवाइड करेंगे हम, r sine del divided by r cos del. तो इन दोनों को डिवाइड करो आप, आर आर कैंसिल हो जाएगा, तो h divided by v divided by h, v divided by h is equal to sine, sine del divided by cos del. तो ये हुआ sine theta divide by cos theta. ये किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के, टेन थीटा के इक्वल होता है। तो यहां पर लिखूंगा मैं, अब हमारे पास क्या आ जाएगा, v divided by h is equal to tan del के इक्वल आ रहा है। Sine del divided by cos del होता है टेन डेल के इक्वल। इसका मतलब डेल की वैल्यू आप निकाल सकते हो, आप एंगल ऑफ डिप निकाल सकते हो यहाँ पर। तो इस इक्वेशंस को यूज करके मैं, अगर मुझे v पता होगा, वर्टिकल कंपोनेंट पता होगा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट पता होगा, तो मैं निकाल सकता हूँ एंगल ऑफ डिप भी। जो हमारे पास एंगल ऑफ डिप मैंने कहा था, ये अगर आपके पास हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये हमारे पास रिजल्टेंट था आर, समझे आप, ये वर्टिकल था हमारे पास, समझे आप। तो रिजल्टेंट जो हमारे पास ये नेट magnetic field होती है, आर जो रिप्रेजेंट करेगा वो नेट magnetic field को रिप्रेजेंट करेगा। ये आपका वी था, ये आर था, तो हॉरिजॉन्टल लाइन जो हमारे पास रिजल्टेंट magnetic field के साथ एंगल बनाता है उसको क्या कहा जाता है, वो एंगल ऑफ डिप कहा जाता है। तो ये एंगल ऑफ डिप भी हम निकाल सकते हैं डेल भी हम निकाल सकते हैं। ये आपके पास क्या था, that was your horizontal component. तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो होता है वो अर्थ की सरफेस के पैरेलल में होता है। जैसे यहाँ पर हम कहेंगे तो ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बिल्कुल अगर यहाँ पर निकालना चाहेंगे तो अर्थ, अर्थ की सरफेस जो पे, के पैरेलल में जब जाएंगे तो ऐसे जाएंगे, तो यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, ऐसे होगा। तो यहाँ पर हमारे पास ये अर्थ की सरफेस है तो बिल्कुल इस अर्थ की सरफेस के पैरेलल में हमारे पास हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा। तो यहाँ पर हमारे पास कैसे होगा, ऐसे होगा हमारे पास, बिल्कुल ये अर्थ की सरफेस है तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट भी इसी सरफेस पर होगा। तो जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट।